Hypothermia ये किस तरह की बीमारी होती है, लोग इसे कैसे प्रभावित होते हैं?
जी, hypothermia का मतलब है कि जो Body temperature normally human being की रहती है, व्यक्तियों की रहती है, वो होम्योस्टेसिस मेंटेन रखता है। 98.6 डिग्री के आसपास का बॉडी का टेम्परेचर रहता है ऑन एन एवरेज। तो ये हमारे जितने भी सिस्टम इवॉल्व किए हैं वो इसी टेम्परेचर के इर्द गिर्द हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, हार्मोन्स हैं, ब्लड की विस्कोसिटी है, सब उस पर अप्रोप्रिएटली फिट रहती है। Hypothermia का मतलब होता है कि ब्लड जो टेम्परेचर है वो बहुत कम जाना। तो एवरेज टेम्परेचर 98.6 से काफ़ी कम जब होने लगता है, 96, 95, 94, तो उससे शरीर ठंडा होने लगता है और ये कोल्ड सीज़न में ज़्यादा होता है और विशेषकर वैसे जगहों पर ज़्यादा होता है जहाँ की बर्फ़ गिर रही है, व्यक्ति पानी में, ठंडे पानी में अगर बर, जहाँ लेक है और एकदम चिल्ड वाटर है उसमें पानी में पानी नहाने लगा बच, लड़के या बच्चे, तो जाड़े के दिनों में यहाँ भी जब ठंड बहुत प्रकोप पे रहता है ठंड का, उस समय यदि पानी का एक्सपोजर, नदियों का एक्सपोजर या बहुत ज़्यादा ठंड लग जाए, अगर शरीर पे गर्म कपड़े नहीं हैं तो टेम्परेचर बहुत डिप कर जाता है और उस विशेष परिस्थिति को हाइपोथर्मिक अटैक कहते हैं।
तो क्या ये खतरनाक हो सकता है?
ये बहुत खतरनाक हो सकता है और ऐसा देखा गया है कि जब टेम्परेचर बहुत डीप कर जाता है शरीर का, बॉडी चाहता है कि टेम्परेचर को मेंटेन करें, तो शुरू में उस थरथरी होती है, वो टेम्परेचर इंक्रीज़ करने का एक मैकेनिज्म होता है कि गप ऐसे करके काप करके आदमी टेम्परेचर को इंक्रीज़ करना चाहता है कि मेरा बॉडी मेंटेन रहे, लेकिन अगर वो मेंटेन नहीं हो पाता है तो हमारे जितने ब्लड की विस्कोसिटी है वो चेंज हो जाती है और जितना फ्लो ब्लड का होना चाहिए वो नहीं होता है। उस उसलिए तीनों सिस्टम पर बहुत गंभीर कुप्रभाव पड़ता है, कार्डियक आउटपुट पर, हार्ट के सिस्टम पर, ब्रेन पर जो ब्लड सप्लाई जानी चाहिए उस पर, और रेस्पिरेटरी सिस्टम पर भी जो कि ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान करता है। तो तीनों वाइटल एरिया को ये टेम्परेचर का लोअर लोअरिंग होना इफेक्ट करता है और इससे एरिथमिया भी होता है, हार्ट की धड़कनें उल्ट होने लगती हैं, उल्ट ब्रेन को सप्लाई नहीं मिलता है तो कन्फ्यूजन, स्टूपोर होने लगता है कि, कि, कि कहाँ है क्या है कुछ पता नहीं चल पाता है। और ये सब होते हुए वाइटल एरिया को इतना इफेक्ट करता है कि उससे जो वाइटल एरिया के शटडाउन होने लगते हैं और व्यक्ति कोमा में जा सकता है, डेथ हो सकती है।
तो इसके अलावा जैसा कि आपने बताया कि टेम्परेचर लो होने लगता है बॉडी का, और तो सर्दियों का मौसम ऐसे में लोग आग भी जलाते हैं, तो वो टेम्परेचर को हाई करने के लिए, सामान्य करने के लिए आग कारगर हो सकता है या फिर कोई अन्य तरीका है?
नहीं, जब hypothermia का अटैक हुआ है तो उससे नॉर्मल टेम्परेचर लाना जल्द से जल्द बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए वार्म एरिया में आग अगर है तो उससे वार्म होगा, हीटर है उससे वार्म होगा, रूम टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए कोई और चीज़ें हैं उससे वार्म होगी, कंबल या कोई ऐसे गर्म कपड़े उसके ऊपर डाले रहें जिससे कि टेम्परेचर मेंटेन रहे, उसका हरास जो इन्वायरमेंटल टेम्परेचर से नहीं हो। तो ये सब चीज़ों के अलावे जबकि उसके बॉडी की टेम्परेचर मेंटेन हो रही है, बढ़ रही है, हीट बढ़ रहा है शरीर के अंदर, तो गर्म चीज़ों का सेवन भी उसे कराया जाना चाहिए जिससे कि अंदर भी ब्लड की सप्लाई में जैसे हॉट कॉफ़ी है, हॉट टी है, उस तरह की चीज़ें से भी ब्लड की सप्लाई में ब्लड का लेवल गर्म हो और हर जगह सुचारू रूप से ब्लड की सप्लाई हो पाए। तो आग का भी या हीटर का भी प्रयोग में लाना उस समय बहुत आवश्यक होगा और प्राण बचाने वाला हो सकता है।
तो अगर डॉक्टर के पास जाने की नौबत आती है तो डॉक्टर के पास इलाज कैसे किया जाता है?
सबसे पहले तो उसकी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए उसे वार्म रूम में, हीटेड रूम में रखी जाती है, रखा जाता है। उसके ऊपर पे वार्म क्लोथिंग्स जितनी भी लेयर की दी जा सकती है वो दी जाती है। उसकी ब्लड सप्लाई को मेंटेन रखने के लिए उस प्रॉपर तरीके से सारा कुछ अरेंजमेंट करने के साथ साथ जो हॉट पेय पदार्थ हैं उसे देने की कोशिश की जाती है जिससे कि अंदर का सिस्टम उनका सुचारू रूप से चलते रहे। अगर उसमें हार्ट ब्लॉक हो रहा है या हार्ट स्टॉप करने की होती है तो सीपीआर दिया जाता है कि जल्द से जल्द हार्ट का पंपिंग जो कोल्ड के कारण से जम रहा है या फिर नहीं कर रहा है या लेस इफेक्टिवली कर रहा है उसे जल्द से जल्द रिवाइव किया जाए। तो उसके लिए कभी कभी अगर एरिथमिक है या फिर कंडक्शन में प्रॉब्लम हो रही है तो शॉक भी दिया जाता है, कार्डियक शॉक दिया जाता है जिससे कि हार्ट तुरंत अपना मूवमेंट शुरू कर दे जिससे कि उसकी जान बच पाए। तो इस तरह से क्रिटिकल केयर के रूप में hypothermia के पेशेंट्स को देख करके इलाज की जाती है जिससे कि उसकी जान बचाई जा सके।